नमस्ते गाइज आशी शेप और नमस्ते डेकर हमारे पास है वीवो का X60 और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ इसके 5 फीचर जो मुझे बहुत पसंद है और 5 ऐसे ड्रॉबैक्स जो मुझे लगा कि इस फोन में कम है या नतिंग मेजर बट बेटर हो सकता था त तो जो सबसे पहला फीचर है वो है इस फोन की थिननेस हम लोग ने V20 और V20 प्रो की वीडियो बनाये थे और सेम पॉइंट मैंने कहा था कि एक बार एक इतना थिन फोन यूज कर लो आप दूसरे फोन कोई भी फोन हो आप उस पर स्विच करोगे वो फोन आपको थिक लगे लगेगा दिस इस 7.38 mm और ये शाद बन अब दो थिनस फोन है फिलहाल मार्केट में और मैंने वी 20 वी 20 प्रो जब यूज किया था और ये जब यूज किया सेम कहानी मतलब दूसरा कोई भी फोन हो मेरे पास वो मुझे मोटा लगेगा ठीक है जनरली लोग के साथ यूज कर तो बता हूँ सामने आपको Amoled डिस्प्ले़ और Gorilla Glass वर्या मिल रहा है कोई दिककत नहीं है डिस्प्लेव का जो रइश्यो ऑभी अच्छा है तो डिस्प्लेश कोई कोई पंगा नहीं विल्ड क्वालिटी आपको प्रीमियम ही मिल्ति एक प्रीमियम फिलियो फंग में ये Snapdragon 870, RGB का RAM और साथ में UFS 3.1, UFS 3.1 is like SSD, अगर आपका computer slow चल रहा है तो आप SSD लगवा लो अपने हाँ फास्ट हो जाए, UFS 3.1 की कहानी भी कुछ इसी तरह की है, application installation, application loading, game के performance, सब कुछ UFS 3.1 में better feel होता है, अगर UFS 3.1 नहीं है, प्रोड़ा sluggish लगेगा, compare अगर दूसरे फोन से आप करते हैं, नहीं है, तो इसके कारण एक बहुत soothing experience देता है, आपको loading में, it's like, आप ऐसे समझ लो, अगर आप internet से 10 Mbps में download कर रहे हो, लेकिन आपका जो storage है, वो उतनी speed में write नहीं कर सकता, तो आपके पस कितना भी high speed हो, कोई doesn't matter, लेकिन अगर आपका hard disk ज्यादा speed में write कर सकता है, तो एक slow internet connection भी ज्यादा बेटर फील होगा, next बात करते है, RGB RAM की, तो RGB का RAM common है, difference क्या है, तो वीवो के official website पर जाओगे, तो वहाँ पर आपको देखेगा 3GB का virtual memory वाला फंडा, ये वही फंडा है, या उसी तरह का फंडा है, जो कि उस समय पहले तक hard disk में आता था, कि एक USB stick लगा लो और वो बूस्ट हो जाता है, स्पीड क्योंकि उसको RAM की तरह यूस करता है, तो ये चीज़ आपको कब समझ में आएगी, जब आप कोई heavy application, like game यूस कर रहे है, जो कि 4-5 GB memory ले गया, बहुत सारे application background में, उस समय आप इसके फाइदे समझ पाऊगे, क्योंकि ये application को unloading करेगा, उसको reserve में रख Amoled panel अच्छा है, कि IPC panel अच्छा है, कि ये panel अच्छा है, मतलब इतना कुछ है, पैनल अपने हाप में एक discussion का point हो जाता है, लेकिन अगर आपको एक black theme यूस करना पसंद है, बहुत मूवी देते हो, जो क्योंकि थोड़े डार्क होता है, ये गेम से जो बहुत डार्किश हो है, एक बहुत advantage मिलता है Amoled में, Amoled हला कि हो सकता है, बैटरी थोड़ा ज्यादा consume करे, always on display अगरे के चकर में, बट अपने आप में Amoled panel को definitely advantage है, even color contrast बेटर आते हैं, तो हर मामले में Amoled panel जो डिस्पले को rich बनाता है, colors को ज्यादा vivid बनाता है, बहुत फरक है, तो इसमें यह चीज बहुत ही amazing है, तीसरा है इसका 120Hz 240Hz का जो पैनल मिलता है, refresh rate जिसको बोलता है popularly, scrolling के time में मज़ा आजाएगा, अगर आप content बहुत जादा रीट करों, बहुत जादा स्क्रॉल करते हो, या gaming जबाब करते हो, अपने आप में एक solid advantage मिलता है, this is something आपको experience करना पड़ है, जैसा situation हो, again कुछ applications होता है, जो कि restrict करते हैं, इतना ही hertz पे वो चलेंगे, तो वो सब अलग बात है, बट अगर आप long content रीट करते हो, WhatsApp के messages हो गए, Facebook हो गए, कुछ भी हो गए, जा स्क्रॉलिंग बहुत है, वहाँ पर यह अपने आप में इक difference क्रेट करेगा, तो camera की, और एक चीज माननी पड़ेगी, वीवो ने always deliver किया है phone में, camera में, camera department में always deliver किया है, चाहे वो camera के actual performance की बात हो, यानि कि hardware, चाहे वो camera में features देने की बात हो, जब आप photo ले रहे हो तब, जब वीडियो शूट कर रहे हो तब, चाहे वो post processing की बात हो, यानि कि photo लेने के बात, एक काम करता है, photos app मत use करना, वीवो का एक album app है, अगर आप वो use करोगे, उसमें आपको AI के features मिलते हैं, और बहुत difference create करता है, हम लोग ने कई सारे night shot लिये थे, road के, building था, बहुत दूर, और side से light आ रहा था, objects थे अलग-अलग, वो photo को हम लोग ने जब AI image editing किया, तो उसमें वो objects identify कर सकता है, road, building, trees, एक आदमी, background, सब कुछ identify कर सकता है, उसके अधाब चाहो तो sky बदल लो, building जो back में थी, उसको आप टाप करके, उसका contrast पगरे, चेंज करके, उसको brighten up कर दो, road जो बहुत जादा डाग दिख रहा है, उसको अप तो बहुत आप कर दो, यानि कि post processing के बाद, काफी difference आजाता है, अब अगर camera के interface की बात करें, तो हम लोग ने dedicated video बनाया है, हम request करें कि आप उसको जरूर देखिये, लेकिन बहतरीन features है, customizations available है, अलग अलगतर की modes available है, आप moon का photo ले जाने चाहते हो, तो है कि इसमें moon वाला mode है, आप moving objects को लेना चाहते हो, लोग करना चाहते हो, उसका एक mode है, default panorama यह सब तो हई है, that is normal, night shot है, again night mode में अगर आप लेना चाहते हो, उसके आद, night में आप stars का लेना चाहते हो, fantastic job, औ और अगर आप selfie lover हो, या अपने photo को photo खीषते time ही customize करना चाहते हो, दूबले पतले दिखना, थोड़ा चमकावा चहरा, भानी कि बहुत लोग को पसंदे, AR stickers है, एक एक part को आप optimize कर सकते हो, अपने choice के हिसाब से, lastly phone के camera quality, कोई doubt नहीं है, मुझे कि इसमें कोई ऐसा कोई खरा इतने इंप्रेसिव नहीं है, यह चोटा सा drawback मुझे लगा, major नहीं है, लेकिन selfie lovers थोड़ा सा इसको like नहीं करेंगे, तो चलिए तो हो कि camera की बाद, अब last प्रत करते है, front touch OS की, front touch OS, अगर मैं, मैं vivo का phone बहुत यूज़ किया है, मैंने, और I have seen कि एक bloated operating system, एक heavy operating system से, यह अ कहां पर आ गया है, कि it is one of the सबसे बहतरीं OS skin है, अभी या कुछ भी आप जो भी बोल लो इसको, heavy नहीं है, bloat wear is कम हो गये है, और lag नहीं करता है, जवाज कि कुछ सर्च करना है, तो lag करने लग जा नहीं, वो वाली बात नहीं है, college icons है, settings को बहुत अच्छे से किया है, कि general public समझ सके, यह सब चीजे बहुत ज़्यादा matter करती है, एक consumer के हिसाब से, इसमें बहुत सारे features है, general जो phone मिलते हैं, वो भी features है, app lock, second space, eye manager app है, fingerprint, face unlock, सब कुछ है, बट जो use करने का experience है, मैं उसी पर ही जोर दूँगा, कि use करने का experience बहुत अच्छा है, जो कि मेरे इसाब से सबसे primary चीज होनी चीज़ है, आज के phone में, हम लोग ने इसके उपर भी एक video बनाया, one touch os 11 आता है, जो के android 11 पे है, आप वो video ज़रूर देखिए, आपको बहुत ज जादा detail समझ में आएगा, अब हम बात करते हैं, इसके drawbacks की है, जो features मुझे नहीं समझ में आए, पहला, ये phone वीडियो लॉगर के लिए नहीं है, अगर आप TikTok में reels बनाते हो, या Instagram में reels बनाते हो, TikTok में videos बनाते हो, Facebook में आप videos बनाते हो, ये phone आपके लिए नहीं है, बहु एक feature जो नहीं है, जो मुझे personally लगा कि इसमें होना चाहिए, दोनों camera आप एक साथ नहीं use कर सकते हैं, कई बार होता है कि मुझे कुछ दिखाना है, ये video logger अपने आपको भी दिखाना है, दोनों चीज़ एक साथ, वो इसमें नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कि प्रोसेसर इसका वीक है, प्रोसेसर इस फैंटास्टिक, लेकिन ये feature नहीं है इसमें, जो कि बहुत सारे video loggers को नहीं समझ में है, कि ये क्यों नहीं है, होना चाहिए था, सेकेंड जो ड्रॉबैक है, इस के कैमरे का बोलो वो है कि, जब आप 1080p, 60fps पे जब वीडियो रिकॉर्डिंग करते हो, तो फोकस का इश्यू है, ये हो सकता है, सॉफ्टवर से सॉल्व हो जाए, बट ये इश्यू है, और जो स्पेशली वीडियो लॉगर्स है, या जो वी सॉफ्टवर लेवल पे हाडवे लेवल पे नहीं है, और ये कई बार हम लोगों ने फोन में देखा है, आते वे, तो पहला कि मेसेंजर को अभी भी आप डूपलिकेट नहीं कर सकते हो, ये शायद इश्यू कई सालों का है, कभी नहीं सपोर्ट किया, उसके बाद जो डेट कंजंप्शन है, जो मुबाइल डेटा कंजंप्शन है, वो नोटिफिकेशन सेंटर या अक्शन सेंटर में आता है, ये एक ऐसा फीचर है, जिसको लोगों ने कई बार पूछा है, कि ये है की नहीं है, और ये अक्चुली नहीं है, होम स्क्रीन की सेटिंग्स में भी लिमि कर सकते हो, but completely disable का option नहीं है, तो ये चोटे-चोटे software bugs है, या feature नहीं है, या implement होगे शायद, क्योंकि मुझे याद है, वीव वी 20, मेभी यही प्राब्लम वाद है, Facebook भी और WhatsApp व्यूटी मोड नहीं है, इसमें तो खार दे रखा है, 1160 में, but उसमें ये नहीं था, नेक्स बात करते हैं, बैटरी की, बैटरी स्टिकली ओकेश है, खराब है, ऐसा बोल दी सकते हैं, उसका रीजन है कि ऐसे तो आपको 4300 अमेज की बैटरी मिल रही, एक दान ठीक ठाक निकल जाता है, but मुझे ज्यादा एक्सपेक्टेशन था, क्योंकि ओवर और परफॉर्मेंस OS की प्र बट एक एक्सपेक्टेशन रेवल क्योंकि V20 प्रो और V20 बैटरी मुझे बहुत अच्छी मिली थी, और मोस्त आसपास कही बैटरी है, बट यहां पर बैटरी पोड़ा सा प्रॉब्लम है, और जो एक लास ड्रॉबैक है, वो है कि समें मोनो स्पीकर है, क्यों भाई, एक स् स्पीकर होते है तो लॉद नस बैटर होते है, जो बट ब्रॉब्लम है, बट लॉद नस में प्रॉब्लम है, ऐसे बहुत लोग हैं भी स्पीकर पे सुनते हैं, वक आट कर रहे हैं, व्लूटूथ ynहीं उस करते हैं, यह नॉर्मल बैट है है बाई कान में कुछ नहीं लगा याना स्पीकर पर चलाना सब पुछ उन्हों को यह थोड़ा सा डिसपॉइंटमेंट लगेगा एम वेरी वेरी शूर मोनो स्पीकर होने से लाउडनेस कम हो जाती है फिर वह ही है कि आप एरफोन लगाऊ तो यहां पेकर ड्यूल स्पीकर होता तो ज्यादा बेटर ऑप्शन हो देखिए और फिर डिसाइड करिए कि फोन लेना है कि नहीं लेना है अगर आप एक वी लॉगर है तो इस फोन को अवाइड करिए प्रामेरी कामरा का परफॉर्मेंस बढ़िया तो उस पॉइंट और प्रॉब्लम नहीं है एक्सेप्ट एक कामरा सेंट्रिक फोन में कुछ फीचर्स होने ही चाहिए जैसे कि वीडियो में स्टेबलाइजेशन होना चाहिए और वी लॉगर्स के अलग-अलग मोड्स जाधा होने चाहिए वो सब इसमें नहीं है तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लागा तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करेगा और पिरेपन दोस्तों वी साथ तेख निकली धन्निवाद